ए गुप्त जीवन तत्तु तू ही कम्पित कणकण में होता है ए गुप्त जीवति तु प्राणी मात्र में जक्मग छक्मग होती है ए गुप्त प्रेम तू अखिल विश्व को एक सूत्र में पोता है जो जण करें एक अत्व का अनुभव तुम्हारे साथ में जाने अताव हैं बरस पर एक सबके साथ में सभी आत्मी बंदूओं का बहुत-बहुत स्वागत और सभी को साधर प्रणाम जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज इस गोश्टी में प्रेयर की उपर बात करने जा रहे हैं कि प्रेयर प्रार्थना क्या है इसको हम लोग थियोसवी के प्रकाश में देखेंगे और इस विशे पर प्रकाश डालने के लिए अपने विचार शेयर करने के लिए हमारे साथ बंदू यूएस पांडे जी हैं और मेरे ख्याल से बंदू यूएस पांडे जी को हम सभी लोग बहुत समय से जानते हैं उनके जो उन्होंने कार रिखिया है थियोसाफिकल सोसाइटी के लिए थियोसाफिके प्रचार के लिए उसके मात्यम से हम सभी उनको बहुत अच्छे से उनके सुभाव से परिचे थे लेकिन फिर भी एक एक फॉर्मल इंट्रोड़क्शन के रूप में जो लोग शहर नहीं जानते हूं कि वो एडिशनल डारेक्टर जनरल के पद्स से मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेस में रिटायर हुए थे और थियोसाफिकल सोसाइटी के आप लाइफ मेंबर हैं काफी समय से आप इंडियन सेक्शन के नैशनल लेक्शलर के रूप में अपनी ड्यूटी कर रहे थे साथ ही इंटरनेशनल स्पीकर के रूप में भी उन्हें थियोसाफिकल सोसाइटी अडियार से जिम्मेदारी सौप दी गई है जिसका वो भलीभाती ड्यूटी अपनी निभा रहे हैं और तेरा साल तक 13 years he worked as Secretary of UP Federation from 2006 to 2019 और लास्ट यर ही उन्होंने UP और उत्तराखंड Federation, Theosophical Federation जो हो गया है अब उसके प्रेसिडेंट के रूप में अपना कारिभार समाला है और बहुत ही सक्रिय रूप से आप Theosophical शिक्षाओं के प्रचार, प्रसार के लिए अपनी पूरी एनरजी के साथ सदैफ ततपर रहते हैं भारत में ही नहीं, उन्होंने विदेशों में भी इन परसन जाकर और उनलाइन माध्यम से उन्होंने टॉक्स दिये हैं, स्टेडी केंप्स अरेंज किये हैं, और साथ ही साथ स्कूलों में जाकर, एडुकेशनल इंस्टिउशन्स में जाकर, शोशल ग्रूप्स में जाकर, वहां के लोगों को, स्टुडेंट्स को, टीचर्स को, और बाकि जो वहां के ऑफिस वेरर से उनको, थियोसॉफिकल प्रका, लाइट में, जीवन को कैसे और अधिक प्रसन बनाएं, स्वस्त बनाएं, शांती प्री बनाएं, इसका उन्होंने कार्य किया हैं, साथ ही उन्होंने बहुत से आर्टिकल्स लिखे हैं, इंगलिश और हिंदी दोनों में, जो कि विभिन्द पत्रिक वे 21 आर्टिकल्स का कलेक्शन है हिंदी में, वो पब्लिश हुई है, बहुत ही बुक है, साथ ही वो टी ओएस का कार भी करते हैं, काफी चैरिटेबल सनस्थाओं से जुड़े हुए हैं, और ट्रांसपरेंसी इंटरनेशनल इंडिया के बोर्ड आफ मेनेजमेंट में भी व और अगर मेरी दृष्टी से देखें तो मेरे ख्याल से उनको हम कह सकते हैं कि वो थियोज़ूफी को पूरी तरीके से जीने का प्रयास करते हैं और वही उनके जो टॉक्स हैं, उनके टॉक्स की जो गहराई है और उनका प्रभाव है, वो हम सभी तक आता है, तो बिना किसी विलम के मैं बंदू यूएस पांडे जी से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आज के इस विशय पर वट इस प्रेयर प्रार्थना क्या है जिसके बारे में अलग-अलग लोगों के मन में अलग-अलग धारणाएं हैं विश्वास हैं उस पर वो अपने विशार हमारे साथ शेयर करें बंदू यूएस पांडेजी ओके बंदू बहुत बहुत धन्यवाद आपने बहुत लंबा चोड़ा पर्चे दिया जो आज का आघ जो हमारे हुआ भाई बहन इसमें वी तर शबी का मैं स्वागत करताएं सभी को अपना हर्दिक्त सुब कामनाई धेता हम फहें का मैंरे क्या है किस तरह किस टाइप की प्रेयर है प्रेयर करना चाहिए कैसी प्रेयर करना चाहिए खास्तर उसे जो एक एक एस्टेटरिक spiritual path में deeper spiritual path में उनके लिए prayer क्या है और कैसी prayer करें करें तो नहीं करें यह सब प्रेयर जो कामन आदमी है उसके लिए एक emotional issue है और यह सभी धर्मों में प्रार्थना प्रचलिक्त है और इसको अच्छा माना जाता है लेकिन mostly यह emotion devil पर रहता है जैसा आप जानते हैं कि क्योस्वी में जो हमारा जो ग्यान मार्ग है उसमें हम emotion से उठके intellect, logic और फिर बुद्धी पर जाना चाहते हैं राजियोग में तो उस नजर से भी हम prayer को देखेंगे थोड़ा सा क्या चीज़ है प्रार्थना जो सभी धर्म में important step माना गया है चर्च में हमारे मंदिनों में और individual रूप से स्कूलों में हम सभी ने प्रार्थना किया है अलगा तरिके से तो यह है क्या और फिर इसका जो प्रकृट के डियम है उससे और क्या सब मंद्य मनता है और उसका प्रभाव होता है कि नहीं होता है यह भी हम तो देखेंगे जो religious practices हैं जो भीर के लिए होती है जन्मानिस के लिए होती है उसका कभी-कभी जो आप्रेथिवास्प्य अध्यान क्या होगा उनके लिए थोड़ा सा बार्ग वो उल्टा हो जाता है या उसके बेप्रीच होता है वो कभी-कभी हमनों पजी भी लगता है यह पॉइंट भी में साथ थोड़ा सा आएगा अब जो हम देखें जो प्रेयर है जनरल रूप रेखा की प्रेयर देखें है क्या किया जाता है एक तरह की प्रेयर होती है जिसमें कॉमन भी बहुता से प्रेयर जो कामन मनश्की होती है उसमें एक प्रेटीशन होता है एक आवेदन पत्र होता अपने इष्ट्रदेव से या बह्गवान से। या किसे देवी से, क्राइस से, कृष्ण से, स्यू जी से, हम कुछ चाहते हैं, मांगते हैं, पर्सनल या अपने परिववार के लिए, कुछ मांगते हैं. हमें बीमारी है वो ठीक हो जाए हमारा कुछ नुक्सान हो रहा है वो ठीक हो जाए नहीं कुछ तो हमारा तरक्की हो जाए हमारा ट्रांसफर हो जाए हमें यह मिल जाए वो मिल जाए यह परसनल एक पेटीशन होता है और खास तोर से जब आनमी परिसान होता है किसी तीमें और यह भी कहा है कि नहीं होता है. मैं के एक ग्जामपल दूँ मारे दो अधब लेटुसर्विग से मैं परसंट बात हुई, एक रिटायर्ड एक सर्फिंग, एक सर्फिंग ने कहा कि मेरे टांसफर हो गया था और मैंने अपने इस देव की बहुत परातना की है रुख जाए और नहीं रुखा तो मैंने बंद कर दिया और इस देव की पूर्ती थी उसको पेंग दिया दूसरे जो रटायर्ट ही वो करें थी मेरा हुआ था मैं भी चाहते थी टांसफ़र रुख जाए तो मेरा तो के लिए उसके मन को शुद्ध करने के लिए और re Layer की जाती है तुक्ति okay लिए ऐसे प्रात्ना है की जाती हैं. यह अपने परसनल के यह नहीं का जाता है. एक तरह से सर्व कर लिना आने के लिए प्रात्ना होती है. जैसे हमारा सर्वी भाउनतु सुखना है, भवावत मंगला है, पुद्धिजम का उपवाशना के बाद कराते हैं. यह करिक्टिव प्रात्ना जैसे हम लोग healing के लिए भी कर रहे थे, कुछों कर रहे हैं. जो करोना वाइरस से प्रभाशना है. इसमें चुंकि हमेंटिव प्रातना के जाती है, अपने self पर फोकस नहीं होता है. लेकिन चुंकि हमेंटिव के हम पार्ट होते हैं, वो केवल उसमें कुछ नहीं मांगा जाता, ने अपने लिए, ने collective के लिए, केवल अपनी चेतना को consciousness को उपर खाया जाता है, कि अपनी हाइस चेतना से मिलाने के लिए, या कामन शब्दों में अपने को ईश्वर से मिलाने के लिए, वो हम होता है, और वो meditation होता है, जो meditation किया जाता है, यो होता है, तो अब इन तिनों जो category की प्रात्राइं हैं, इसको वर्किंग और डिटेल में देखने हैं कैसे होता है जो petitionary prayer हैं, जिसमें जैसा अपने बताय कुछ हम अपने लिए मांगते हैं, उसमें क्या होता है? कभी-कभी जो प्रकृत का नियम है, प्रकृत के नियम हर एक मनुष्य की जो इच्छा है, कामना है, जो उसको हम energy produce करते हैं, उसको fill up करने का होता है, फुल करने होता है, जैस हम सभी जानते हैं, हमारी thought powers, एक strong force बनती हैं, और जैसे हम कुछ सोचते हैं, और खासतर से अगर इसमें emotions भी है, intensity भी है, तो और astro mental level पर और mental level पर और फॉर्म लेते हैं, और इसमें वहां के elemental साकर के प्राण शक्त देते हैं, वीफाई हो जाते हैं, और वो जहां जाते हैं, और जो हमारे सोचा था, उसका कहीं सोर्स और ढूंडते हैं, और ओचीज हमारे पास आती हैं, यह दो, और इसमें अगर will मिला जाया है, दिर्श चार्शत मिला जाया है, तो उसमें और भी certainty हो जाती है, लेकिन डिपेंड करेगा है, कि इतना strong will हो, कितना strong thought हो, कितना strong emotion हो, इसमें डिपेंड करेगा है, इन फेक एक और किताब है, उसमें एक आथर ने दिखा है, मैंसे कोरान, कि वो religious नहीं है, spiritual नहीं है, और वो कहते हैं कि हमने हैं, इसमें से प्रयोग किय है, हमने तीब रिच्छा किया, और कोई और कोई ऐसी प्रस्थिद्वनी हमारे पास मर्सडीज का रागा, लेकिन इसमें जो गुहे विज्यान के विद्यारती नहीं है, वो तो समझते में बड़े कुश होते हैं, लेकिन जो हम लोग हैं, उसमें यह समझना चाहिए, कि उस कर्म का प्रहाव एडवर्स हो जा, दूसरा यह चीज को इनविजिबल हलपर हैं, अद्रिश श्रहाइक हैं, जो एक जो तीब रवेदना, तीब रावाज किया, उनके पास जाती है, और वो कहीं कहीं हमारे इसके रिलीफ के लिए आ जाते हैं, बहुत हैर जो भक्त हैं, वो क्लेम करते हैं, कि शायद उनके इश्दियों भगवान भी आते हैं, लेकिन अगर लाजी से देखें कि भगवान जो है, या उसको ये काम है कि छोटी-छोटी चीज़ों को छोटी-चोटी इच्छाओं को पूरा करें, तो उसका एक बहुत-बड़ा काम है, जो है अर्दिय होता है, मुझे नहीं लगता, कि वहां से कोई शक्त याथी है, और यह हमारा थ्रस्वाज साहिट भी इसको इंगित करता है, लेकिन इडिविजिवल हल पर हमारा खुद जो थाट पावर है, विल्पावर ये काम करते हैं, लेगिन कुछ नों काम क्यों नहीं करते हैं, यह इस पो हम देखें, या तो उनका जो संकल शक्त कम है, या उसके पीछे intensity कम है, concentration कम है, और या दूसरा, कोई ऐसा कर्म पहले का है, जो उसमें अवरोध कर रहा है, क्योंकि सारी प्रक्रिक कर्म के नियम से चलती है, और यह जो fulfillment of हमारा जो prayer है, यह भी कर्म के नियम से बाहर नह करें, वो नहीं होगा, और यह साथ explain करता है, कि एक का transfer नहीं रुका, एक कर रुक गया, तो, और अगर आप देखें, तो, और इसको मैडम ब्रॉस्की भी कहती है, कि यह जो fulfillment होता है, जो भी होता है, यह mysterious power है प्रक्रिक में, कि आप तीब रिच्छा करना है, तीब है, वो शायद अपने को ठोड़ा से purified समझता है, ठोड़ा सा अध्यातिक रूप से उन्दस समझता है, वो समझता है, लेकिन होता है नहीं, यह भी लोग ठोड़ा सा आगे देखेंगे, दूसरी टाइप की जो prayer है, जो collective की जाती है, उसमें collective शक्तियां, जो invisible helper हैं, जिसको spiritual power कहा जाता है, वो आती है, उनका downpouring होता है, एक आवहान जो करते हैं, और वो कुछ प्रभाव डालती है, collective power का जो prayer है, उसका strength जादे होता है, अगर उसमें जो आदमी कर रहे हैं, ग्रूप कर रहे हैं, उनकी कोई नहीं स्वार्थ, कोई उनका स्वार्थ नहीं हो, उसकी बढ़ती है, और उनका प्रभाव जो हम चाहते हैं, उसपर भी पढ़ता है, और खास्तर से जो ग्रूप या जो इंडिविजर प्रेयर कर रहे हैं, किसी एक साथ में लेकर के उनका भी reaction होता है, क्योंकि जो superior divine energy फ्लो करती है उपर से, जो मन को शांत करते हैं, और इच्छा करते हैं, और वो जागर्थ, वो एक्टिविट होना शुरू करते हैं, तो इससे हमारा स्वेंग का फाइदा होता है, भली हम उसको नहीं जाने पाएं, हमारा जो मोनाइड है, जो जीवातना है, वो ज्यादे शक्री होता है, और हमें अपना जो personality, जो lower nature है, उसको भी control करने मदद मिल की फाइदा होता है, और यह देखा गया है, करक्टि प्रेयर का अपना स्थान है, और यह कर्टि जो प्रेयर है, अपने और खायर रूप में, जो meditation वारी प्रेयर उससे मर्ज करते हैं, जो meditation प्रेयर है, उसमें कुछ निमान मांगा जाता है, आपने जीए, तह सब्ना को एक खायर चेतना के साथ, दिवी चेतना के साथ, गौड की चेतना के साथ मेराज जाता है, जो ja sammद रूप मेड़ियर को मे Alrighty nationalist, बाकि जो प्रेयर होता है, जो बाकि तो प्रेयर से कई गुना होता है, उसमें अपना भी होता है, पुतेश्क है तनी आप्नी आत वातमा पर्वापरता है, जिसके संपर्प में आते हैं, उससे प्रवापरता है और उसका प्रवाव ज़यादे ब्यापक होता है। अब हम थ्वास्थिक जो लिटरेचर है उससे हम इसको परकाश में देखें। उसमें अगर की टुद्यास्वी में देखने हैं, तो उसमें प्रश्ण उत्र के माध्यम से व्लॉडस्की ने कई चीजियों को एक्स्पेन किया है, एक चैप्टर में आता है कि आप प्रेयर करती हैं नहीं करती हैं, तो बड़ा क्लियर रंतर हैं, नो, we do not pray, क्यों नहीं प्र करता है, तो उसके मन में इस देवता की डेडी जिसके लिए उसने प्रयास नहीं किया जिंदगी भर वो केवाल कुछ देर के लिए प्रात्ना के साथ अगर मिल जाए वो कैसे हुआ करम कर नियम तो प्रेक करने की कोशिश कर रहा है और अगर बाइचांस हो बजाता है जैसे हमने बता है को उसके मेकनिजम है थाट पावर की हमारे फुर्फिल हो जाएगा तो हम अपनी मेहनत करें अपना अपने को ठीक करने की कोशिश करें जैसे तुर्दान के लिए मान जिए है कोई बीमारी है अगर हमारी ठीक हो जाती है प्रात्ता से तो हम शायद बीमारी के बारे में अपने हेल्फ के बारे में अपना के एर और इसलिए अपने जो घुर करने में हम सावधान नहीं रहेंगे, हम जो भी चाहेंगे साथ हो जाएगा, और दूसरा इसमें यह होता है कि हम जो है एक इगोईजम बढ़ता है, कि कहती है प्रावर्स की, इगोटिसम बढ़ता है, कि शायद हम ज्यादे भक्त हो गए और हमारा प्रणुसी उतना भक्त नहीं हमारी अच्छा पूर्चों के, और तीसा होता है कि कर्म अगर किसी तरह से हो गया, एक तो आपको कर्म के ब्रत कुछ देंगे नहीं कर्म के लागे, और आप कर्म के नियम को तुड़वाने के दोश्री हो जाते हैं, तो उसका भी प्रवाव आता है, तो इस तरह है उन्हें नहीं है, उसकी प्रेयर तो किहीं नहीं जास्ती, वो तो diffused consciousness है, उसका केवल ध्यान किया जा सकता है, इसलिए वो सिके डॉक्तिन में जो एंड में लाती हैं, कि किसी भी जो देवी देवता है, सुप्रीम भी, वो तो ट्रंस्जियंट है, और किसी की पुजा प्रेयर नहीं करना ह है, केवल सुप्रीम का ध्यान करना है, और आपके कर्म ही आपके प्रीस्ट होने चाहिए, आपके जो खराब चीज़े हैं, उसका साक्रफाइस, उसी हजएक्य होना चाहिए, उन्होंने विचार 3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-2-3-3-2-3 जैसे कफालिक क्रिस्टिन को ये विश्वास है, कि संडे को चर्फ में जाकर करके क्राइस के मुठी पिक्चर के सामने अपनी सिन को कबूल कर लें, और वहां कुछ दशना दे दें पादरी को, तो उनका सिन माफ हो जाएगा, तो उन्होंने बड़े क्लियर शब्दों में पब्लिक टाप में खाएगा, ये नहीं हो सकता, क्रम का नियाम इसको अलाओ नहीं करेगा, और कोई भी क्राइस्ट, कोई भी बुद्ध, कोई भी कृष्ण, किसी की वे कर्म के फल को नहीं मिला सकते, इतना हो सकता है, गर हमने समझ लिया है, हमने गल्ती किया है, तो सब्सक्राइब, बाइबल में भी यह आता है, कि मनुष श्वेंग, एक टेंपल व गौड है, और अपने फादर से मिलना चाहिए, और वहां भी में जो इसकी टीचिंग है, और प्रेयर पर बहुत ज़्यादे इंफैसित नहीं है, लेकिन बाहरी बाहरी प्रैक्टिस में आ आगे है, जो महत्मा लेटर्स हैं, उसमें भी यह कराया है, क्योंकि जैसा बता है, प्रेयर एक इंपॉर्टन आस्पेक्ट है, मनुष के लाइफ का, तो हर जगह डिल गया है, महत्मा सब जब प्रशन पूचे गये हैं, और उसके उक्तरणों दिया है, महत्मा कहते हैं कि हम लोग जो पी, अभी हाँ जो प्रातना की बात कहीं, इसको मने कहा है, तो उन्हें कहा कि मनुष जो है, यह ईश्वर को अपना एक वैसाखी बनाना चाहता है, अपना प्रयास नहीं करना चाहता है किसी चीज के लिए, और वैसाखी बनाना चाहता है, और दूसरा उन्हें कह कि देव शक्तियां हैं, उनके अपने काम हैं, और उनका काम यह नहीं, कि आपकी छोटी-मोटी जो इच्छाएं हैं उनको पूरा करें, वो अपने आप प्रया से आप ठीक कर सकते हैं, जैसे हमने बढ़ा है, कि मेडिटेशन का एफिक्ट होता है, बीमारीयों को ठीक करने में वी चिट करने में डोगोंने कलेंग किया है और हुआ है, तो एक दूसरे जगह लिखते हैं कि मनिश जब किसी बिपत्त में होता है, तो कश्राई करता है, आप उसके कराह की आवाज निकलती है, लेकिन कराह कोई सुनने वाला है यहfire यह कोई सुनने वाला यह नहीं, क्यों तो आपका होगा अगर आप उसको अपने भी हिश्चाए से प्रैत्रे कर रहे हैं। और इसलिए उन्हें कहा कि कि वर मनुष्य ही मनुष्य की मदद कर सकता है। और चुंकि हम मनुष्य हैं, तो हमारा उब्लिगेशन है कि हम मदद करें सकते हैं। तो हम थोड़ा सा इसमें देखे हैं जो लाइट अफिश्या में। जैसे आप जाते हैं बुद्धिस फिलास्फिय में प्रेयर का कोई अस्थान नहीं रखता गया है। केवल मेडिटेशन का अस्थान है। और जो करेक्टिव प्रेयर का एंड में जैसे हम लोग सर्वेबहुन की सुखना काते हैं। वहां बहुत सब मंगलंग की बाग होती है। लाइट अफिश्या में बड़ा प्रेयर जो बुद्ध का सिख्छा है। उसको एडवी नौनल्ड एक इंग्लिश के पुएंफ फॉर्म में लिखे हुए है। आप सभी परचित हैं। बहुत अची पुस्तक है। उसमें एंड की चैप्टर में कुछ उन्होंने पोईट्री उसके इस्टेंजा दिये है। उसके एक इस्टेंजा है। वेट इस्टेंजा है। वह पुस्ते नौन्होंने रहे है। आप उसमें लिखना जेह। वी जो मात्मा का रहे है। वेटेंजा नौने वालने नौने आप उसमें जो क्रात रहे है। वेखना यौर मौन्फूल मैंद विप्यस पैंस। of brothers, sisters, seek not from the helpless gods by gift and hymn not bribe with blood nor feed with fruits and cake within yourself deliverance must be sought each man his own prison making each has such lordship as the loftiest one of a name for with powers above around and below as with all flesh and whatsoever lives act maketh joy and who that means he's saying that the gods they are helpless helpless in the sense that to laugh in fact Mahatma in the letter even superior gods the human they are more slaves to laugh karma than human being because human being has got free will he can break the law of karma and then he's prepared to bear that cost but they cannot break any law because they have to work according to the divine plan according to the laws of or blotsey that the laws are in nature that the parabrahm manifest in the laws in the law of karma along the other laws are in the aggregate parabrahm manifested and parabrahm is the superior nobody can break that so helpless in fact in fact laws of silence which is our brother is in the buddha about it he also pity but he is helpless because he can't hurt but he can't hurt but he can't power so that's buddhism is our upnishad is उसमें कियो ब्रह्मा रिलाइशन, रिलाइशन ब्रह्म की बात की लिए और चुंकि डूएल्टी उसमें खतम की जाती है, आहाम ब्रह्मास की धारना है, और इसलिए प्रेयर नहीं है, कोई इन्वोकेशन नहीं है, क्योंकि प्रेयर में डूएल्टी होने जिए, जिसके हम प् परबनम की क्वाल्टी पर जान कर रहे हैं, तो आप उस मार पर चलते हैं, और वो थेखिर हो जाएंगे, फ़ले इसको ना जान सकते हैं. योग वाशिष्ट भी जो वाशिष्ट जी राम के सिक्षा देते हैं, जब राम को विशाद हुआ था, जब राम ने पूछा कि क्यों आप लोग शान के, कोहां भी कोई प्रेयर का अस्थान नहीं है, केवल यह अस्थान है, रिलाइज बननेस, कंपेक्शन टूर साल, सब को समझना है, और प्रपर एफोर्ट करना है, अपना पुरिशार्थ करना है, सो अब देखें, थोड़ा सा भगवद गीता को देखें, जो क्या कहती है, भगवद गीता में एक कृष्ण, चेक्टर सेवन, स्लोक सोलह सत्र में करते हैं, कि जो हमारे भक्त हैं, चार तरह के, और कौन-कौन हैं, आर्थ हैं, जिग्याशु हैं, अर्थार्थी हैं, और ग्यानी हैं, आर्थ बाने दुखी हैं किसी चीज से, बीमारी से, किसी नुक्सान हो गया है, कुछ चाहते हैं, आर्थ हैं, दुखी हैं, वो भजन करते हैं, उनको इनोगेशन करते हैं, और अर्था थी, अपने निए कुछ चाहरते हैं, एक तो दुखी है, और जो दुखी निहों हो भी कुछ अपने निए चाहते हैं, और जो था ग्यानी, तो वो कहते हैं कि इन चारों में से, जो harmonized रहता है, वो मुले सबसे प्री है, और बाकि तो सब भी प्री हैं, लेकिन जो ग् अपना रूप में समझता हूँ, अपनी तरह समझता हूँ, त्योंकि उन्हों ने अपने को मुझसे उनाइट कर दिया है, वही योग के साथ, और इस तरह से वह इसको हईस्तात करते हैं, और हो करते हैं, ऐसे लोग कई जन्मों के बाद, जब अपने, उनका विजडम प्रवि को से बनजाते हैं, सबको अपना जयसा समझते हैं, सबको यज शास समझते हैं, ऐने इसकी बावन आ जाती है, उनका बर्ताया उस तरह पर हो, जो और काते हैं, बाकी जो लोग हैं, उनके जो फ्रूट्स था, हो जैसे ulkए हैं, उनको पेटिछीन पेर्ट के फ्रूट्स आत कामन भीड है उसके उतनी समझनी और वो लोग जो शाइनिंग वन से जो देवता हैं उनकी वर्षिप करते हैं उनको जाते हैं और फिर वो जनमर्ट्व के चक्र में रखते हैं अब थोड़ा से मौडरन साइंटिस्ट की बात हम करें अलबर्ड आइंस्टी अलबर्ड आइंस् वाइट था और सब जगह इंट्रेक्शन करते थे एक बार निवार गय थे के 6 साल की डड़की ने उनसे पूछ लिया कर दो प्रस्थे प्रशन के बाहर थे उनके रक्षर के बाहर कि वैग्यानी लोग प्रेयर करते हैं कि नहीं करते हैं अब आइंस्टीन एक 6 साल की ड़की के प्रस्थन का यह जवाब क्या दें लेकिन उसमाज गया है वो तो एक प्रग्या वाले वेक्ट थे ही डीपर प्रग्या थी उनकी कि इस छोटी बच्ची को जो अगर इसने प्रेयर इसने एक क्वेश्चन कहा है पुछा है तो उसको क्वेश्चन उसके साटिस्फेक्शन का मेडना चाहिए और खास तरह से जो साइंटिस्स रियली हमारे जैसे बड़ी बताव ही नहीं बताएंगे, कोई कहानी नहीं सुनाएंगे, सिर्धे बात करेंगे. अब उन्होने जो कहा है उसको मैं आप परस्तु करता हूं, उनका जवाब इंग्लिश में है, उसका जवाब दे रहे छाहिए साल की बच्ची को, कि दूदे साइंटिस्स प्रेइड. Scientist, scientific research is based on the idea that everything that takes place is determined by the law of nature. And this holds for the action of the people also. For this reason, a scientist will hardly be inclined to believe that events could be influenced by prayer. In other words, by a wish addressed to a supernatural being. Everyone who is seriously involved in the pursuit of science becomes convinced that a spirit is manifest in the laws of the universe. A spirit vastly superior to that of man and one in the face of which we, with our modest powers, must feel humble. In this way, the pursuit of the science leads to a religious feeling of a special sort, a special nature, which is indeed quite different from the religiousity of someone more naive. That is how the secret doctor has almost the same ideas he brings in a reply to the six-year-old girl in response to her question, that scientists pray that everything is governed by the law of nature and a man is not out of that. A man cannot escape from that law of nature. And in the second part, we say that we cannot believe in any prayer or any provocation. But we must be humble, we must follow the laws of nature. And in this sense, we are religious, but not in the sense of the common plan, and we feel that something can be obtained from that. So, if we look at this process, then the question is, what do we do? What do we should do? We are in deeper philosophy, deeper sādhanā, Yes, I have said before, that the Patanjali's yoga is a sutra, that is not a prayer. And you can see the seven portals, that is not a wise of silence. So, prayer is useful for a few people, and can be good at all. But in deeper philosophy, our divine wisdom, our faith is neveregeable, the Satsuki's yoga, and The Patanjali prayer, and the Protestant prayer must be aware of that. Because this also says, that those who are not a law of karma, that if we don't know something wrong, that you should do with the evil. And if someone understands law, that we have 10 reasons. अगर कोई एक इग्णोरेंट आभी कोई एक ख्राब कम करता है तो जो जिसको नौड़िज है ग्यान का कर्म का वो अगर वही गलती करता है तो उसका प्रफ दसमनाईगा टैन टाइम्स आए तो हमें करना चाहिए तो कभी नहीं करना चाहिए अपने अपने बेक्ट के लिए करना चाहिए कभी-कभी जिसे एंड़ मीटिंग करते हैं जैसे हम लोग हीलिंग बेटेशन कर रहे थे और बेस्ट मेटेशन है वहारे लिए मेटेशन को उन्होंने कहा अनुटर्ड प्रेयर है और उसको लिए मारा मॉर्ण ब्राइट को किया है उन कहा कि हमारा एक्स्टें नेच्रल स्टोड की और हमें यह करना चाहिए और इसलिए मेटेशन पर काफी प्रहा है जितने भी डीपर हैं हमारे इचीजें आप मेंसे जो रमना महर्शे आश्रम में गया है जहांता मुहेयाद है वहां भी कोई ऐसी फॉर्मल प्रेयर कामन टाइप की नहीं होती है और जो ध्यानी करते हैं तो जितने इस तरह से इवन जो शंकराचाज के मठ हैं वहां भी कोई असी प्रेयर नहीं करती है तो जो डीबर फिलास्फी है उसमें जो प्रेटिशी प्रेयर तो आन्मोस रूल डाउट कर दिया गया है और जो हमारा करेक्टिव प्रेयर है उसका पु प्रेयर करना चीए और साथ ही जहां तक जो क्यास्विम आ गया है जो नए मेंबर हैं उनको हमें देजरी बताने मीचीजे क्योंकि यह देखा गया है कि हमारे मेंबर्स आने के बाद भी तौम चीजों में उलजे रहते हैं इधर जाते हैं उधर जाते हैं बजन की तरन यह क्योंकि उनको ही सायद अभी समझ नहीं कि इसका शायद प्रफ़ाइब ठीक होगा तो यह हमारा कतब बन जाता है कि यह चीजें भी देख देख बतायां उनकी उनकी चेतना के वस्था को देख करके बिना दिस्टर्ब की होई होगा बताया है और जैसे वो साइंटिस्ट्स ऑच्छी को ही बताया है और कभी बच्चे बड़ा इंठरिजन फ़ेस्टें पुछल्ड ओन पुछते है एक बाहर नुट पूछ में नोगन कहीं दैसे बात करते हैं तो कहीं हमारे तक मे आ गया कि आगे है और कहीं होई थे अधर आलन थे बच्च्छा बच्छा है गुछल ग्रत्री मेरा ही रही है जिसमें पानी भी के एक استव हूं करते हैं ग्रत्ते ही का एक कि जो प्रेयर है, मैडम ब्रॉस की फित कहती है, कि मनुष्य का विल पावर है, वो बहुत ही जड़ इच्छा शकती है, और उससे मनुष्य कुछ भी प्राप्त करता है, संसारिक वर्ड में, संसार में अपने लिए, या आध्याति लिए, लेकिन उन्होंने काशन किया है, और फूचर में, क्योंकि कर्म के नियम से आ रही है, कर्म के प्रवाव से आ रही है, फूचर में एलांकु दिए इंटरेस्ट आएगी और हमेशा जदे उसके तक्रीफ होगा, और क्लेक्टिफ प्रेयर में सामिर हो जाए है, जैसे हमारा जो इस फूचरर हिलिंग होती है, लेकिन उसमें भी एक कर्म का जो एक आवाद दिया था है कि कर्म के नियम के अंदर ही हो. In fact, इसी में WP Judge का भी एक और्टिकल है कि जो उसमें हम लोग हीलिंग करता है, मेंटर हीलिंग उसे कार्मिक प्रफाव पड़ता है. केवाल जो उसका जो बीमारी हो गर है, उसके जो कर्म के इंदर प्रफाव से आरी है, उसके माइन इस्टेट में वापस दे जाती है और रुप जाती है, बट इसका नियम को ट्रीटमेंट कर रहे थे, तुसमें भी जी कराता है, एक ब्लाइंड आदमी था, उसको उनों निचुया, उसका ब्लाइंडिस खतम हो गया, बट छे मेन बाद फिर इसकी ब्लाइंडिस आगे थे, और बाद में मास्टर ने इस सब उनको मना किया, तो इसलिए जो रियल आध्यात्मिक मनुष्य हैं, जैसे बुद्ध है, उनको शक्या कहीं बट उनके जिए में कभी नहीं आएगा, उनोंने किसी को प्रे कर दिया, Christ की जीएन में कभी कवी जाता है, कोरियों को कर गिया हो कर गिया हैं, कि Christ कुंकि अठयप्ट थे, वो समझते थे कि उसका कर्म का नियम कैसा है, और जब देखते हैं वो स्चेज की कर्म का नियम परह स्दच gotten, उस समें वो कुछ भोते थे, सबको नहीं बुलते हैं कि नहीं उतना है तो इस तरह से इस लाइट पे अगर हम देखें तो चोड़ से हमें जद साफ होता है हमारे लॉजिकल पॉइंट से कि प्रेयर क्या है कैसे किया जाए क्या किया जाए और खासत दोर से अपने लिए हम लों के लिए जो इस मार्क को पर दिसमार्क पर चलना चाहते हैं। अजर्वाइस कभी-कभी जैसे आज मने एक मेसेज बेजा है कि हमें सबसे ज़र दर यह होना चीब हम इस पात को चुने उसे भटक तो नहीं रहे हैं। और अगर हम पेटेशनी पेड़ में जाते हैं मेरा विचार है कि उसे भटक नहीं हो जाएगा। सो इन सब्दों के साथ मैं शिखरगी को अर्शमती को धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने महीं इन्वाइट किया और अपनों से इंट्रेक्शन का मौका दिया है इस विशेप पर धन्दबाद थैंक्यू बहुत-बहुत बहुत बंदू यूएस पांडे जी आपने इतने विस्तार से और क्लारिटी के साथ इस विशेप अपने विचार शेयर किया मेरे ख्याल से सभी के मन में मेरे ख्याल से बहुत सारे प्रशन ओठ रहे होंगे क्योंकि जो हमारी डेली लाइफ है उसमें सभी जैसे आपने पराथना एक ऐसी चीज़ से बहुत गहराई से जुढ़ी हुई है तो इसे हमारे जो दिल Corps है जो उडियन्स है उन उनके मन में अगर कोई प्रश्न उठ रहा है तो वह पहले अपना मुझे अपना हाथ अपनी स्क्रीन पर ऐसे कर दें तो मैं देख के आपको इन्वाइट कर लूँगा और पहले आप अपने माइक को अन्म्यूट करके फिर बोलना शुरू करिए सर एनिबड़ी किसी का कोई भी प्रश्न हो हाँ येस विमल जी आप प्रश्न कूछना चाह रही है जी जी वेरी नाइसली एक्स्प्लेइन थोड़ा से क्या था कि आप काफी फास्ट बोलते हैं अगली लेक्ट्टर में सब कुछ रेकर्टा कर रहे हैं तो वो यूट्यूब में डालेंग तो एक बार फिर से सुनोगी और अच्छे से संझूँगी आप कर्या थे सेकंडाइप अप ओ प्रेयर की बात कर रहे थे close कैंड ऑफ परिए करेंग ऊटू करेक्टीव सारे एक्डेन कैया प्रेश्ट यह रहें दिए बड़ा सिथा एजामपल है, सर्वे भावन्त शुखिना, सर्वे संत निरामया, सर्वे भध्रानी परश्चनतु महा कर्श्चतु पागवा, तो करेक्टि प्रेया, वे रास्किंग कि एवरेवरेवरेवरेवरेवरेश्ट शुद भी हप्लि, सब स्वे विचारश्द हो या भावत-सब मंगलं हो इस में परसनल आपर्सनल ऐसा हृआषेनान परस्टाए साथा है? येस, येस, एन्यवदी एल्स, किसी का कोई प्रेश्ण हो, हलो, हलो जी, येस, प्रपंडे जी, हाँ, बहुत अच्छा पंडे जी ने बहुत ही क्लियरिटी से ये सब समझा दिया है, अभी अपने यहां ये करते हैं, कुछ और कल्ट इसमें आता है, कि हम जो इच्छाएं दूसरे के लिए करें, वो हमारा होता है, तो जैसे हमें दूसरे के भलाई के लिए, दूसरे के कल्याण के लिए, अगर हम कुछ करते हैं, तो थियावसाभी में ऐसा आया है, कि अगर वो उस वकत आपसे वो विचार, वो उर्जा ग्रहन करने के मूड में ना रहे तो सेम तिंग आपकी उपर आती है तो जो आप अपनी जिंदगी चाहते हो जैसी चाहते हो इसकी दूसरे के लिए काम ना करना ये एक तरीका है कि हम अगर अपना कल्यान चाहते है तो हमको दूसरे के कल्यान के लिए प्रारतना करना चाहिए अगर हम किसी को शाप देते हैं या किसी का गलत यह करते हैं, तो वो अगर उसको रिसीव नहीं करता है, वो कोई दूसरे वीचारों में है, तो वो सारे के सारे दुर वीचार आपके उपर आके आगात करते हैं. तो यही भार मेले को पकड़, जो स्तिति आप अपने लिए चाहते हो, वो ऐसी कामना दूसरे के लिए करते रहें, तो उसका एक पाजिटिव एफरक्ट आपके लिए भी आएगा. और मुझे इतना ही कहना था, कि प्रार्थना में जैसा हम किसी का बुरा भी चाहते हैं, वो भी एक प्रकार की निगेटू प्रार्थना है, लेकिन उसका असर अपने पे ही होता है. तो अगर हम अपना जो ऐसा जीवन चाहते हैं वो ऐसे जीवन के लिए दूसरे के लिए प्रार्थना करना चाहिए। तो इसका इफेक्ट होता है, जो आपने बड़े इससे ही किया है, प्रार्थना ऐसी हो, जिसमें किसी, जिसे अपने प्योटोबी में कहा है कि परभ्रम का इस्मरण हो, वो एक उची स्टेज है, विदिन सर्वसाधरन इंसान के लिए यह ऐसा नहीं होता है, इतना ही मुझे आ प्राथना का, और उसके लिए कामना करते हैं कि जो इवाइन पावर है उसको हील करे, लेकिन उसमें साहत में जोड़ा जाता है, प्रॉडिट उसका कर्म सवाप सोग है कि पास करें, और उसमें परसनल नहीं होना जाए है, इसमें यह बत ठ्षाल रखे कि इसका परसनल में तो बार-बार ऐसे प्रथाव में जिस की आप कर रहे हैं उसमें कोई पर्सनल के लिए अपना चीज़ नहीं होना जिए फोकस उसा प्रहुआएगा पर विश्ट नाट वेनी इंक्लिंग आप इसकी इच्छा नहीं हो कभी भी मन में और वाइस उसमें हमारा लोर एमोशन मिल जाता है और उसको एक तरह से प्रभाव ठीक मियाएगा धन्यबाद की तैंक्यू बंदू लोखंडे जी और कोई प्रश्न किसी का हो हलो हाँ जी हमाशकार पांडे जी मैं कि वास्तो व्यक्तान बहुत ही प्रभाव शाली था सब बातें समझ में आ गई लेकिन एक प्रश्न मेरे मन में है कि जब विचार इतने शक्तिशाली है विचार मैनिफेस्ट होते हैं तो और शब्द को ब्रह्म कहा गया तो जो हम कोई विचार करते हैं किसी के लिए पॉजिटिव विचार करते हैं तो उस पे वो पॉजिटिव एफेक्ट डालता है उस वेक्ति पर और अभी हम उस लेवल पे नहीं है कि हम यह सोचें कि यह हमारा नियर एंडियर है जैसे कोई विच्टी विमार है या हमारा कोई अपना है जो कश्ट में है उसके लिए हम प्राथना ना करें तो यह बात ज़रूर है कि वो कार्मिक लिंक हमें भोगने पड़ते हैं उसके दी कर्म डायलूट होते हैं यदि आपने का ना कि कभी-कभी व्यक्ति में यह एंकार आ जाता है कि हमने उसके लिए प्रातना की और इसके जो है व या अपने लिए नियर एंडियर के लिए या अपने फैमिली के लिए फ्रेंड्स के लिए कोई प्राथना करते हैं तो उसके कार्मिक लिंक हमको शेयर करने पड़ते हैं लेकिन प्राथना का प्रभाव तो ऐसा होता है, जरूर होता है, ऐसा मैं मानती हूँ थों मेरे डॉक्टर चित्रे बताते थे कि हमारे जो है वो कॉंशेस लेविल जो हमारा चेतना के साथ इस्थर है कि कॉंशेस्स माइंड मार्जिन अफॉन अफॉन लेस्ट कॉंशेस्थ लेविल, अंकॉंशेस्ट, डेप्ट अफॉनकोंशेस्थ, डानिट yullen गॉन ऐन अन इन तो जब हम मेडिटेट करके हम किसी के लिए प्रात्ना करते हैं तो मैनिफेस्ट जरूर है बस मेरा प्रश्ण यह है कि क्या उसके कार्मिक लिंग हमको शेयर करने पड़ते हैं मेरा बसनासरा प्रश्ण है आपने भी बहुत इंपॉर्टन पॉइंट रेस किया और कार्मिक लिंक तो शेयर करना ही पड़ेगा दूसरा चीज जैसा थ्यास्विक ट्रेचन माया है और मैंने ओड़ी प्रश्ण कोट किया और अलपार का भी कोट किया कि जो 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 चीज बेनिफित आएगा बट भी टेम उसको उस नियम को समझें और गुट विशिद देने अच्छा है देना भी चीए जैसे हम लोग देते हैं बट अगर उसमें प्योर अनसेलफिस नहीं है जदे अच्छा है और जैसा आप काने की शायद अभी हम लोग बूस लेवल नहीं आपाए हैं तो कोशिश हम लोग कर अच्छा है यह नहीं कहा जा रहा है कि सब लोग बुद्ध बन जाएंगे अभी सब लोग से इन बटे मार्ग दिखा रहा है और हम उसमें गंभीडा से करें और जो चीज इसमें कही जादी यह चीज़े प्रहौएगा तो अच्छा एफट कर जहां तक परस्नल से प्रहौएगा और देना भी चीज़े लेकिन अगें सब्जेक्ट तो उसके कर्मों के इंसार आएगा अगर हम किसी को कहें कि तुम आशिरबात देते हैं तुम फला फला तुम्हें लाट्री मिल जाए तो लाट्री तो मिलेगी अगर उसका प्रहौव किया है तो मिल जलेकिन सब्सक् subscribed 저도 कि कौने प्राथ्धा इसेट्रीक फिलास्फिय में फ्रांती दर्शन मानें गय लिए डिलूजन मानें वांती हैं तो कि हम बात कर रहा हैं। जिसुप्र की हम बात कर रहा हैं। उस प्रिंसिपल के लाइट में हौशिश को राइने जितना काम कर रहा हैं। अगर धांत हैं जो अधानत से निकलना हैं, तो हम उसी चीज में फिर ना पड़े रहा हैं। प्रातना करते हुए इसका प्रभाव हम पर पढ़ता है कैसे हमें देना शुरू? कर देना तो बुरा हैं लिए हमें को भूता है में सबके करम नहीं बोग रही हैं बिल्कु सही आपने कहा बिल्कु सही आपने कहा अपने रिष्टेदार अपने नियर एंड दियर वंच नहीं है और बाहर के भी है मेरे को तो कोई बाहर का लगता ही नहीं सब अपनी लगते हैं तो आप आपका अलेवल हैर है ना जो बात किये थी अच्छा है मेरा यह प्रशन है कि क्या प्राथना से मोल्डिंग ऑफ करमा भी होता है कि मोल्डिंग ऑफ करमा देखें मोल्डिंग ऑफ करमा यह जो लिट्रेचर है चैस्की और ब्रॉट्स की टीचिंग महात्मा टीचिंग बड़ा क्लियर है कि दूसरे के प्राथना से हमारा कर नहीं मिटेगा अपने लिए हम प्राथ करेंगे उसी से उसका प्राथ चेंज होगा स्वाप पुर्साथ के और दूसरे के प्राथ से नहीं भटेगा और यह इसकी भी अगर आएगा तो टेंपरली कुछ होगा अगर कुछ बीमारी है किसी को तो टेंपरली और रुक जाएगी लेकिन बाद इसमें मैं बताओं एक और एक जामपल एक बार अमेरिका में एक लेडी मिडिटीम उनका उदान गिया गया था उनको शायद कैंसर था और उनको किसी कहा कि कि बत में गुफा है और उनका कैंसर फीक हो जाए उन्हों नहीं किया और च्छह मैने बाद आई तो डॉक्टर ने ट्रीट यह झाए प्रिजिएंटेशन के प्रहाओं से होता है mediation के प्रहाओं से ही सब चीज़ें होती हैं जैसे सारी हमारे जो सेल्स होगरा चेंज होना सुरू राते हैं वो फुट परहतने कर लहे हैं उसमें mediation से और लेकिन उसमें खास तरह से बीमारी पर हम attention नहीं दे रहे हैं लेकिन अपने आफसे प्रहाव्ब करता है। इसको गुएनका जी अपने वारता में एक्षाते है कि जो मेईटेशन से भीमारिया ठीक होती है, यह एकसपट नहीं करना चाहिए, अधर्वाइस वह एकसपटेशन चाहिए, अधर्वाइस क्या होगा कि एक बाई प्रड़क्ट हो बाई प्रड़क्ट आएगा, जैसे जो कर तेंक यू जी अभी मारे सामने दो लोगों के प्रेश्ण है विनीटा जी आरे सम्टी वरंसी से वरंसी से आप प्रेश्ण पर अब यह सर्थ वीडियो और नहीं है इसलिए में स्क्रीन पर नहीं दिखा पारहा हूं अगर आप लोग अपना वीडियो भी आउन कर लेंगे प्रेश्ण पूछते समय तो मैं स्क्रीन पर भी शेयर कर सकता हूं तो उसमें कोई डिलेटिव को नहीं इंक्लूड किया जाता है कि उसके टोवर एमोशन चुटते हैं तो इसका क्या रिपकर्शन है यह भी मैं समझना चाहूं थेंक्यू पहला जो है भ्रांती दर्शन डिलूजन उकते है कि जो अपने डिये हम कुछ चाहते हैं परस्नल किसी से मां कर के वो भ्रांत दर्शन है क्योंकि कर्म कानियम काम कर रहा है जो हमने अफ़र्ट किया है इसका मैं एक एक जामपल बताओं छोटा सा और यह कभी जिसको हम अपने लहाबाद गया था और रिक्षा पकड़ा और एक हमारे रिलेशन के घर जाना था और रास्ते में मुझे रिक्षेवारी जो बचारी चला रहते वो हमसे जा दे थे तो बीत में हनमान जी का मंदर पढ़ता है सिवर्लाइन से तो उन्हें बोला कि बाब मैं हनमान जी क्या रहते हैं तो रिक्षांद प्रावाल में में कर देंगे, से मेरे पराद मेंक नबा है और उसको ना बढ़ाद ने बढ़ा ने गड़ा ड़ा कि मैं कि ऍवार हनमान जी प्रावान की इंगिल है कि अ ह स्था फूरूट कृ तब रच्छित है अर् धृट्ट मैं तटाख करते हैं, they are object of reverence and because they are doing their work according to laws, for the welfare, for the upliftment of entire creation, entire humanity. So they must be revered but not worship, not prayed for. तो यह पहला था. दूसरा आपका जो था collective prayer में वो मने spiritual healing खास्तर से बात की है, उस में instructions में हैं, कि अगर हमारा कोई close relation है, जिसके लिए हम prayer करने जा रहे हैं healing के लिए, तो हमारा emotion उनके प्रत जनली रहेगा कि selfishness आएगी उनकी जल्दी चेक हो जाए, उनका जल्दी आजाए, तो भीशेट एंटार थीम. इसलिए कहा गया है कि आप उस ग्रुप में ऐसा बेक्ट नहों जिसके किसी relation के लिए प्राष्न के लिए प्राष्न के लिए है, दूसरा कोई समय है, इसमें बार बार कहा जाता है, इंपर्सनल होना है, इन्वर्सल होना है, कोई यह जिए से अटाश्च नहीं हो, कि मेरा कोई है इसलिए उसका हो जाए, और निरस तांसारी लिए होगा, लेकिन उस आने पर महानी होगा, और इसलिए जो प्रिशन करते हैं कि जो ज्यानी है, जो प्रिशन के लिए अपने लिए किसी के लिए, they are most dear to me and they are as myself. तो हम लोग जिस मार्ग की बात कर रहे हैं, वो थिवरस्फी का जो मार्ग है, उसकी बात कर रहे हैं, उसकी चर्चा कर रहे हैं, इसका मतलब नहीं कि हम एक्षट करते हैं, सब लोग जो करने हो बंद करते हैं, that is not necessary, बट हमें जानना चाहिए कि क्या गलत है, उसके इसार हम इसके लिए प्रार्टना की जाती है कि अगर वेक्ति के शरीर छोड़ने में उसकी ज़्यादा भलाई है, तो वो हो जाए, या अगर उसकी ठीक होने में भलाई है, तो वो हो जाए, उसमें हम कोई अपना परसनल स्वार्त नहीं डालते हैं, खीक ही हो जाए, तब ही कि थॉट पावर कहें के बलब प्रेयर किसी से नहीं की जारी अपनी थॉट पावर का ही इस्तमाल कर रहे हैं तो क्या उससे भी डेस्टिनी चेंज हो सकती है जहां तक जहीं थार्ट पावर है अगर नोबल थार्ट समझे भेज रहे हैं और से हमारा mental body चेंज हो रही है और हम हमिशा नोबल थार्ट कर मेडिटेशन करें तो हमारा mental body चेंज हो रही है उसका ट्रांस्फार्टर्मेशन हो रहा है अगले जन्म के लिए वो जदे और उन्नक्त स्टेट का होगा और उसमें जो हम कर रहे हैं, इसमें जो प्रारफ दागया है हमारे सामने पिछले कर्म से वो नहीं चेंग हो आएगा, लेगन इन दिस सेंस कि जो अगर हमारे थोट्स नोगल हो गया और इस तरह को गया है, तो हम उसका जो प्रफाव आएगा, उसको एक आसानी से बर्दास कर लेंगे, जैसे मालेजे कोई आपको कठ हुआ बाडी में, अगर हम समझते हैं कि कोई हमने गल्ती कर दिया तो हम गळाएंगा नहीं हम उसको लगाएंगे, अधरवाइस क्या हम चिलनाने लेंगे, रोने कि चर्च में ये हरी क्राइस की विक्षत के सामने कुछ रहा करने से और सिन कबूर करने साबका सिन नहीं खतम हो जाएगा, लेकिन सिन को बरदास्त करने की आपकी शक्ती आजाएगा, वो शक्ती आजाएगा, वो शक्ती आजाएगा. Thank you. Sir, can I ask? Yes, yes, please, Sonal ji, please. Yes, so I had a question about Bhakti Marg, is there a different role of prayer in Bhakti Marg? Because you have heard about Ramakrishna Paramhans or other people who had almost like a conversation with the deity, and there will be a lot of intense acting of something, you know, why are you not showing yourself to me? Why I am, you know, away from you? Why I am separate from you, etc. So is that a different thing or do we call it a prayer? Mr. Sonal ji, जो भक्ति मार्ग है, अगर आप देखे हैं, तो उसकी भी कई लेवल है, जैसे प्रेयर के कई लेवल है, जैसे सबसे कॉमन जो भक्ति है, कि आप देखेंगे मंदिरों में और चर्चेज में और इसे रिलिजिस कांगरेशन में, किसी इश्वर की, किसी देओ के बार परख्ति मार्ग में जाता है, उसको भक्ति मार्ग मानने जाता है, उसमें परसनची आती है, हमको ये मिल जाए, वो मिल जाए, नहीं तो कोछ बढ़्या परसाथ ही मिल जाए, लोग जाते हैँ जो हैर लेवर की मारग है, अगर भग leg barr-वत गीता के आपने अध्यन किया है, उसकी भक्ति मार्ग को देखें तो बिलकुन उसका जो प्रारूफ एकदम बद जाता है। इन फेक्ट गीते में भक्ति मार्ग को जब कृष्ण बात करते हैं तो आलमुस आप देखेंगे जो ग्यान मार्ग है, जो कर्म बार्ग उसी तरह हैं। जो अपने विचारों को ठीक कर ले, शुद्ध कर ले, शुद्ध कर ले, वो यह हो जाता है भक्ति योग। तो भक्ति हम किस लेवल की बात करें। यहां तक रामकृष्ण मिशन, रामकृष्ण परमहंस की बात की गई, वो डेफिनली बहुत अडवांस सेंट थे, और वो काली की उपार सकते। लेकिन कहीं मैंने पढ़ा है कि उनके गुरू जो तोता पुरी थे, एंड में आये कि तुम्हें काली की मूर्थ को तोड़ना पड़ेगा, अदर्वाइस तुम्हें आगे निवार पाओगे। मूर्थ को तोड़ने मतलब यह नहीं करें, अपने माइंड से उसको हटाना पड़ेगा, इसलिए उनके बारे में कहीं नहीं है कि उन्होंने कोई कुजा किया, किसी देवी की कुजा किया, वो तो वैदान्त के थे, और मेडिटेशन तो कलते थे, everybody knows, तो फैंडली लोग उस ही में जाते हैं, और कबीर का फिलास्फी एकम साफ है, तो जो इस सुटरिक मार में चलते हैं, या डीपर मार में चलते हैं, उनका मार भिंग जाता है, अड़नी भक्ती मार से, कबीर बहुत बड़े भक्ते, लेकिन उस मौडरन टाइम में हमारे जे-क्रिश्नमूर्थी इतने बड़े अध्यात्मिक थे, गुरुमान जाते हैं, उन्होंन भी इसको एक तरह से कोई ध्यार निद्या नका रहा ही इसको, यहां तक्रीका दिया कि मंदिरों के बारे में, there is no God there, a question के answer में, तो हम किस लेवल की भक् सकते हैं कि प्राःथना और उपास्टना में अंतर है अंतर वात्वर्स अंतर है अंतर है पर दो इसनी अंतर है और मीटेशन दो मेटेसिन प्रदी तो पूछ सकते हैं क्योंकि हमाय साथ प्रोफेसर शिंदे जी भी है शिंदे जी, if you want to say something add something thank you Panday जी Panday जी, you have dealt very nicely it is a law of karma you have showed and even Svanala asked about prayer, bhakti it is a tuning with the higher self or vibrations tuning, if that bhakti is tuning actually Ramakrishna Paramahansa was tuning with that vibrations of Kali so it is a kind of tuning of karma is said to be the law of harmony, law of karma that is law of laws actually and the teacher explains that karma is the ultimate law of the universe yes the origin it is synonymous with the absolute life yes so even if the law itself is unknowable in action yes in action, its action is perceivable yes it is unknowable, but its action is perceivable if you do good, feel happy if you don't do good, feel unhappy that is experience yes this knowledge of law of karma and its functioning helps one to be aware, cautious, alert about his own, whatever ritual he is doing either prathna, prayer or whatever he is studying meditation, upasana so he has to be aware that law of karma brings definitely opportunity to pay our debt we are debtors actually we have done lot of karma we have to finish our karma so law of karma brings opportunity and we must accept it gladly that is what at the beat of the master it is shown you have explained very nicely I congratulate you even in Hindi you nicely explained thank you thank you thank you US Pandeyji thank you thank you thank you Professor Shindey for your wearable thoughts and as he explained that our daily life is prayer we are aware of our thoughts and our karma so we are praying thank you thank you Professor Shindey thank you sir thank you Shikarji thank you thank you sir no question sir no question no question thank you या बंदु महादेवापपा जी आपका कोई प्रश्न है आप कहना चाहरे हैं जी जी नहीं जी नहीं थैंक यू वेरी मैच वेस्टन आंसर सेशन वेरी नाइस मेरे ख्याल से हमारा समय भी हो गया है और कोई अगर प्रश्न नहीं है तो हम लोग अभी मीटिंग के अंत की ओर चलते हैं और सरप्रथम हम सभी की ओर से प्रग्या लौज की ओर से और हमारे सभी बंदुओं की ओर से बंदु श्री यूएस पांडे जी का बहुत-बहुत धन कालके हम सब के साथ इस बहुत महत्पूर्ण विशह पर अपने विचार और इतने सोर्सेंस से आपने जो इंफॉर्मेशन है जो विचार है वो हम सब के साथ शेयर किये और आशा है हमारे सबी जो delegates हैं उनको उसे बहुत फायदा होगा साथ ही सभी जो हमारे participants हैं जो पूरे इंडिया से आज के इस कारिक्रम में शामिल हुए उन सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद और अंत में मैं सभी से request करूँगा कि इस प्रार्तना नहीं बलकि इस श्लोग जो सभी के कल्यान के लिए हम लोग बोल के meeting को खतम करेंगे उसके बाद सब लोग वेक्तिगत रूप से अपने आपको unmute करके किसी को कुछ best wishes या direct pandeji से बोला हो तो वो बोल सकते हैं हम सभी लोग ने पूरे संकल्प और भाव के साथ सभी के कल्यान के लिए यह श्लोग बोलेंगे ओम सर्वे भवंदु सुकिनहां सर्वे संतु निरावयां सर्वे भध्रावश्यंतु मा क parked अपक वह से घड़े को लोग देचे लोग सबीक अगा प्रनाने स्चिन हैं प्रव खबत सम्हाद्ग ने बढएरलण से फिस वा गन्त जिए भी को